तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Introduction To NC और Numerical Controller। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखते हैं हम कि NC क्या है हमारे पास। तो फ्रेंड्स, NC जो है हमारे पास एक Numerical Controller होता है जो कि यूज़ करा जाता है मशीन टूल्स को ऑटोमेट करने के लिए, ताकि हम जो है मशीन्स को कुछ लेटर देकर, कुछ नंबर्स की मदद से या कुछ सिंबल्स की मदद से कंट्रोल कर सकें। तो उसी को फ्रेंड्स हम बोलते हैं Numerical Control. इसके नेम से भी क्लियर हो रहा है, यानी नंबर्स के थ्रू हम किसी चीज़ को कंट्रोल करें मशीन के अंदर, है ना, तो उसको हम Numerical Control बोलते हैं। अच्छा, बात करते हैं कि NC machine जो होती है उसके कुछ फंक्शंस भी होते हैं ऑटोमेटिक, तो उसको देखते हैं। जैसे कि आप NC जो कंट्रोलर है उसकी मदद से आप अपनी मशीन को स्टार्ट कर सकते हो, स्टॉप कर सकते हो, कुछ न्यूमेरिकल की मदद से स्पिंडल की स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो। लाइक आप इसको रिलेट भी कर सकते हो ट्रेडिशनल मशीन से। लाइक हमारी जो लेथ मशीन है या फिर जो मिलिंग मशीन होती है उसमें अगर हमको स्पिंडल की स्पीड को कम या ज़्यादा करना होता है तो हम क्या करते हैं, लीवर की मदद से कम या ज़्यादा करते हैं, ठीक है। लेकिन NC के अंदर क्या होता है, यहाँ पर हम जो एक पार्ट प्रोग्राम तैयार करते हैं, वो अभी बताता हूँ आगे पार्ट प्रोग्राम क्या होता है। उसके अंदर हम जो है कोड लिखते हैं, उस कोड में ही हम जो है स्पिंडल की स्पीड को सेट कर देते हैं ताकि स्पिंडल की स्पीड जो है उस स्पीड पर जो है रन कर सके, यानी हमको किसी भी तरीके का मैनुअल वर्क नहीं करना पड़ता यहाँ पे स्पीड को कम या ज़्यादा करने के लिए। ओके, अच्छा, उसके साथ हम टूल भी चेंज कर सकते हैं NC के अंदर, साथ ही साथ फीड रेट को भी चेंज कर सकते हैं, है ना। तो ये सारे के सारी चीज़ें जो हैं, ये फंक्शंस हैं हमारे NC के। तो आइए चलिए देखते हैं कि NC machine जो है किस तरीके से वर्क करती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक मिलिंग मशीन्स का डायग्राम बनाया हुआ है थ्री एक्सिस, जिसमें आप देख सकते हो ये हमारी जो है जेड एक्सिस है, इसके अंदर ये हमारी एक्स एक्सिस है और ये सर्कुलर है, इसके अंदर जो इनवर्ट की तरफ मैंने वाई एक्सिस को दिखाया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये वर्क कैसे करती है, तो यहाँ पर क्या होता है, हमारे पास एक मशीन कंट्रोल यूनिट होती है, या फिर आप इसको Numerical Control भी बोल सकते हो। ये जो है अटैच होती है मशीन के साथ और मशीन आपकी एक मोटर के साथ अटैच होती है जो कि डिज़ायर्ड मोशन को परफॉर्म कराती है। अब होता क्या है, हम एक पार्ट प्रोग्राम बनाते हैं, वो पार्ट प्रोग्राम बनाकर हम जो है इस कंट्रोलर को दे देते हैं। वो कंट्रोलर क्या करता है, उसके अकॉर्डिंग जो है सिग्नल्स को जनरेट करता है और उन सिग्नल्स को मोटर को ट्रांसमिट करता है। मोटर उन सिग्नल्स के अकॉर्डिंग ही मोशंस को परफॉर्म करती है in linear X direction, Y direction और जेड डायरेक्शन, ताकि वर्कपीस के ऊपर मशीनिंग हो सके। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा एक वर्किंग डायग्राम जो है NC machine tool का। आइए देखते हैं इसका जो है NC machine tool का क्या ऑपरेशन होता है या इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स होते हैं।
सबसे पहले क्या होता है, पार्ट ड्राइंग तैयार करते हैं। मीन्स आपको कुछ भी चीज़ मैन्युफैक्चर करना है तो आपके पास कुछ डिज़ाइन होना चाहिए, है ना, ये पता होना चाहिए ना आपको कि आप क्या मैन्युफैक्चर करना चाह रहे हो, what you want to manufacture. तो हमारे पास सपोज कुछ इस टाइप की जो है हमको पार्ट मैन्युफैक्चर करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इसके लिए एक पार्ट प्रोग्राम तैयार करेंगे। पार्ट प्रोग्राम क्या होता है फ्रेंड, तो पार्ट प्रोग्राम जो है एक तरीके का जो आपको पार्ट मैन्युफैक्चर करना है उसके लिए हम कोड्स लिखते हैं, क्योंकि जो NC machine होती है वो कोड्स को समझती है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, जो पार्ट मैन्युफैक्चर करना है उसके लिए हम पार्ट प्रोग्राम लिखते हैं, जिसमें बहुत सारे जो है कोड्स लिखे जाते हैं, जिसमें ईच कोड का अलग ही जो है फंक्शन होता है। तो हम जो है सपोज आपको कुछ मैन्युफैक्चर करना है पार्ट, तो उस पार्ट के जो है अकॉर्डिंग हम पार्ट प्रोग्रामिंग करते हैं। अच्छा, तो हमने पार्ट प्रोग्रामिंग कर ली। अब पार्ट प्रोग्रामिंग जब आप करोगे मशीन टूल के अंदर, तो वो जो डाटा है आपका, जो आप इनपुट दोगे, वो आपका एक प्रोग्राम टेप के अंदर स्टोर होगा, और कहूँ तो मेमोरी के अंदर। इसको हम NC machine tool के अंदर मैग्नेटिक टेप या फिर प्रोग्राम टेप भी कहते हैं। अब ये जो प्रोग्राम टेप जो है मेमोरी के अंदर स्टोर होगा, तो इसको मेमोरी को रीड करने वाला भी चाहिए, जिसको हम बोलते हैं टेप रीडर। अब टेप रीडर क्या है, जो प्रोग्राम डाटा आपने मेमोरी के अंदर स्टोर किया है वो जो है प्रोग्राम टेप जो है रीड करेगा कौन, tape reader. Tape reader read करने के बाद इन इंफॉर्मेशन को सेंड कर देगा कंट्रोलर को। कंट्रोलर क्या करेगा, जो आपने डिजिटल फॉर्म में सिग्नल्स दिए हैं पार्ट प्रोग्रामिंग के लिए, कोड लिखे हुए हैं, वो कोड को वो क्या है आपका एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करेगा, ताकि मोटर को ट्रांसमिट करा जा सके, ताकि मोटर जो है आपका डिजायर्ड मोशन परफॉर्म कर सके, ठीक है। सपोज आपने यहाँ से डिजिटल सिग्नल जो है टेप रीडर ने रीड किया, तो टेप रीडर रीड करने के बाद इसको कंट्रोलर को देगा। कंट्रोलर जो है इन सिग्नल्स को ट्रांसलेट कर देगा एक मैकेनिकल वर्क के लिए, ताकि मोटर उसको रन कर सके। तो ये जो है इन सिग्नल्स को ट्रांसमिट करेगा मोटर को। सपोज मोटर को पाँच एम एम के लिए मूव कर रन कराना है, ताकि मतलब सपोज ऐसे समझ सकते हो आप इसको, जैसे ये आपकी टेबल है, इस टेबल को आपको पाँच एम एम मूव कराना है या फिर फाइव सेंटीमीटर मूव कराना है। तो फाइव सेंटीमीटर के लिए जो है आपने पार्ट प्रोग्राम लिख दिया, वो पार्ट प्रोग्राम इसके अंदर सेव है, वो टेप रीडर रीड करेगा, देन इसको सेंड कर देगा। अब ये जो डिजिटल फॉर्म जो सिग्नल इसको मिला वो उसको कन्वर्ट कर देगा, ताकि ये जो है उतना करंट प्रोवाइड कर सके मोटर को, ताकि मोटर जो है पाँच सेंटीमीटर के लिए मूव हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा मोटर का मैकेनिज्म होता है। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी NC machine tool जो होती है वर्क करता है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।